वोट ताक्रितिक दिवस के रूप में मनाया जाता है जिसको नेचर पैस भी कहा जाता है हमारा शरीर जो है पांच चीजों से मिलकर बना हुआ है ठीके उसमें से हैं मिट्टी, धूप, सुरेट अप्रतास, जल, आकाश ये चाहर पांचों चीजों से मिलकर बना हुआ है आगे जब पढ़ोगे ये सारी चीड़े आएंगे तो हम लोग इसको दिगारते ला रहे हैं आज के महोल के इसाफ से चौमिंग, अंडा रोल ये सब खागा कर ठीक है ये सारे इतने फ्राई सरके खाने वाले चीज़ हैं हम लोगो को सरीर को नुप्सान पहुचाते हैं लेकि खाएंगे जैसे सबजीर हुएया आंकूरित होने वाले जितने चीज़े होते हैं चनहा होता है ना चनहा बिंगा कर आपके मख़कर नगया घर बनाकर खाते होंगे लेकिन तो रहना होती है और उस तरह खाओगे तो और फायदिमन रहेगा वे लोगों की उमर अधिक होती है पहले के लोग सुनेते हैं कि देड़ सो साल, दो दो सो साल, तिन तिन सो साल जिमित रहते हैं और आज क्या उमर क्या है? साथ साल अवसत माना गया है बहुत अच्छे से हम रहेंगे साथ साल अवसत माना गया है बहुत अच्छे से हम रहेंगे तो हम असी साल जियेंगे लेकि पता चलेगा दस साल विस तरह पपड़ के जियेंगे यह भी है, असी साल जियेंगे तो तो यह खान पान हमको बदलना पड़ेगा ग्यान देना पड़ेगा जितना उससे पूरी बना के रहोंगे उतने अच्छे स्वस्त रहोंगे और जीवन आपका लंबी चलेगी लेकिन हम लोग इसको बदलते जा रहा हैं तो आज जो है 18 नौंबर प्रागेतिक दिवस के रूप में मनाया जाता है इसलिए ये बताया गय योग करो स्वस्त रहों योग से मतलब है अगर आप नमाज भी पड़ते हो तो एक एक साइज हो जा रहे हैं सुबह का उठना तमजी अपने सरीर को स्वस्त करना यानि सूर्य की किरण से पहले उठ जाना सुबह का मतलब कुछ लोगों का नो बजे की सुबह होता है वो नहीं सूर्य की किरण निकलने से पहले उठ जाना तो इतना ही बातों से अपने अलफास को विराम देंगे सल्मान सर्द आये होते तो तुछ बताये होते